नमस्कार साथियों, KhushJivan के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृश्चिक राशि का 2025 का वार्षिक राशिफल कैसा रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थिति को लेके। इस वर्ष 2025 में आपकी आर्थिक स्थिति में अच्छी उन्नति होगी। इस वर्ष में धन को लेकर शुरू के चार महीने थोड़े कमज़ोर हैं, इसके बाद आपके पास अच्छी मात्रा में धन आएगा। वर्ष के अंतिम महीनों में किसी गुप्त स्रोत से भी धन आपके पास आ सकता है। शेयर बाज़ार से जुड़े लोगों को अच्छा धन लाभ इस वर्ष में हो सकता है। कहीं धन निवेश कर रखा है तो वहाँ से आपको अच्छा धन लाभ मिल सकता है। जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं उनको इस वर्ष में अच्छा लाभ मिलेगा। दुकानदारों को इस वर्ष में अच्छा मुनाफा होगा। बात करते हैं आपके व्यवसाय और करियर को लेकर कैसा रहेगा 2025। कारोबारियों के लिए वर्ष 2025 अच्छा उन्नतिदायक रहने वाला है। बिजनेस में आपका अच्छा नाम इस साल में होगा। इस वर्ष में आप अपने व्यापार को और आगे बढ़ाने का काम करेंगे और उसमें आप सफल भी हो सकते हैं। जिन लोगों का कारोबार दूसरे देश में फैला हुआ है उनको अच्छे लाभ मिलने की संभावना है। बिजनेस में साझेदार से धोखा मिल सकता है, आपको सावधान रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कार्यस्थल पर अपने गुस्से को नियंत्रण में रखें, नहीं तो आपका नुकसान हो सकता है। किसी से भला बुरा ना बोलें गुस्से में आके। अपने करियर को लेके आपको थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है इस वर्ष के अंदर। इस वर्ष में आपको अपनी मनचाही नौकरी मिल सकती है। सरकारी नौकरी पेशा लोगों का स्थान परिवर्तन इस वर्ष में हो सकता है। नौकरी पेशा लोगों का इस वर्ष के अंदर अच्छा प्रमोशन होने के योग बन रहे हैं। बात करते हैं शिक्षा को लेकर। छात्रों के लिए वर्ष 2025 के शुरू के चार महीने बहुत अच्छे हैं। छात्र बोर्ड की परीक्षाओं में अच्छे अंकों से पास हो सकते हैं इस वर्ष के अंदर। जो छात्र उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं उनको अधिक मेहनत इस साल में करनी होगी। छात्र पढ़ाई के साथ कुछ पार्ट टाइम का काम करके पैसा भी कमा सकते हैं। जिन लोगों की सरकारी नौकरी बहुत दिनों से नहीं लग रही है उनकी नौकरी लगने की इस वर्ष में संभावना है। बात करते हैं पारिवारिक स्थिति को लेकर। पारिवारिक जीवन आपका इस वर्ष में थोड़ा कमज़ोर रहने वाला है। शुरू के महीनों में परिवार में कुछ लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकते हैं। आपको सलाह दी जाती है कि अपनी वाणी पर थोड़ा काबू रखें इस वर्ष के अंदर। वर्ष के मध्य माह में परिवार के लिए अच्छा समय है, सब मिलजुल कर रहेंगे इस समय में। इस वर्ष में आप अपने लिए घर या घर और वाहन खरीद सकते हैं।
परिवार के अंदर अनावश्यक खर्चे भी आपके इस वर्ष में बढ़ सकते हैं, सावधान रहें। परिवार में आपको अपनों से बड़ों का सहयोग मिलेगा। संतान को लेकर भी आपको इस वर्ष में थोड़ा बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। घर में बड़े लोगों की सेहत का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अचानक से सेहत खराब हो सकती है। बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन और प्रेम जीवन को लेकर। वैवाहिक जीवन को लेकर आपका ये वर्ष बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जिन लोगों के बीच में कुछ गलतफहमियां थी वह इस वर्ष में दूर हो जाएगी। वर्ष के शुरू के तीन महीने में आपके वैवाहिक जीवन के लिए बहुत ही शानदार रहने वाले हैं। जीवन साथी आपको खुश करने के लिए किसी नई जगह घुमाने ले जा सकता है। छोटे मोटे विवाद को खुद ही मिलजुल कर समाप्त कर लें, आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी दूसरे को इसमें बीच में ना लाएं। जिन लोगों की शादी नहीं हुई है उनको कोई अच्छा रिश्ता आ सकता है। प्रेम जीवन में एक दूसरे पर और विश्वास बढ़ेगा इस वर्ष के अंदर। प्रेमियों के लिए वर्ष बहुत ही यादगार वर्ष रहने वाला है। प्रेमियों को वर्ष के शुरू के महीने में थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है। जो लोग अकेले हैं उनको वर्ष के अंतिम महीनों में कोई नया साथी मिल सकता है। बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य को लेकर। वृश्चिक राशि वालों का स्वास्थ्य पिछले वर्ष से शानदार रहने वाला है। इस वर्ष में इस वर्ष आपकी सेहत में अच्छे बदलाव होने वाले हैं। किसी पुरानी बीमारी से आपको छुटकारा मिल सकता है। माइग्रेन की परेशानी आपको इस वर्ष में रह सकती है, देखी जा सकती है। साल के अंतिम महीनों में कोई भी काम आराम से करें, नहीं तो आपको चोट लगने की संभावना है। आपको ये सलाह दी जाती है कि आपको जिस चीज़ से एलर्जी है उसका सेवन इस वर्ष के अंदर ना करें। बात करते हैं यात्रा को लेकर। वाहन चलाते समय बहुत ही सावधानी से चलाएं, नहीं तो आपको चोट लग सकती है। राहु काल में कारोबार से संबंधित कोई भी यात्रा शुरू ना करें, आपके लिए ठीक रहेगा। किसी भी धार्मिक स्थान पर जा रहे हैं तो अपने से बड़ों का आशीर्वाद लेकर जरूर जाएं। विदेशी यात्रा के योग भी इस वर्ष के अंदर आपके बन रहे हैं। अंत में एक बार फिर बात कर लेते हैं कि ओवरऑल जो आपका वर्ष है वो कैसा गुजरेगा। ये वर्ष आपके लिए बहुत ही अलग रहने वाला है, क्योंकि ऐसे काम होंगे जो कभी आपने सोचे नहीं होंगे इस साल के अंदर। आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी इस वर्ष के अंदर। दुकानदारों को इस वर्ष में अच्छा मुनाफा मिलेगा, बिजनेस में अच्छा नाम होगा। आपको अपनी मनचाही नौकरी इस साल में मिल सकती है। परीक्षाओं में अच्छे अंकों से पास हो सकते हैं जो छात्र हैं वो। पारिवारिक जीवन के लिए वर्ष थोड़ा सा कमज़ोर रहने वाला है, ध्यान रखें। वैवाहिक जीवन को लेकर ये वर्ष शानदार रहेगा। प्रेमियों के लिए भी ये वर्ष यादगार सा रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर ये वर्ष अच्छा रहने वाला है पिछले साल की अपेक्षा। राहु काल में कारोबारियों कारोबार से संबंधित कोई भी यात्रा शुरू ना करें, आपके लिए ठीक रहेगा। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले इसको लाइक करें और हमारे KhushJivan के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सारे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। और अगर आप रोज़ का राशिफल अपने फ़ोन में देखना चाहते हैं और महीने का भी देखना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन में KhushJivan के राशिफल को ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं सारे वीडियोस। Thank you, धन्यवाद। खुश रहें और सुरक्षित रहें।